नमस्कार, आज हम एक मज़ेदार चटपटी खट्टी मीठी masala bhindi curry बनाएंगे। वैसे तो आप bhindi curry बहुत खाए होंगे, पर इस करी को इस गर्मियों में एक बार बनाएंगे तो बार बार खाने को मन चाहेगा। पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा और अच्छा लगा तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू किया जाए। एक मिक्सी का पॉट ले लिए हैं, उसमें पाँच छः छः कलियाँ लहसुन के, एक इंच टुकड़ा अदरक का, एक छोटा कटा प्याज, एक छोटा कटा टमाटर और तीन से चार हरी मिर्च ले लेंगे और ढक्कन बंद करके हम एक पेस्ट बना के रखेंगे। फिर कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तीन से चार चम्मच सरसों का तेल गरम किया है हमने, उसमें एक चम्मच जीरा का छौंक लगा देंगे। जीरा जब चटकने लगेगा तब उसमें हम एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप करके रखे हैं उसे डाल देंगे। प्याज को अच्छे से हिला हिला कर हम जब तक ये ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाता तब तक फ्राई करेंगे। ये पूरा कुकिंग हमने लो फ्लेम में किया है। फिर उसमें दो मीडियम साइज़ का आलू लंबे लंबे टुकड़ों में काट कर रखे थे, उसको हम डाल दिए हैं। अब आलू को अच्छे से थोड़े देर के लिए, दो मिनट के लिए हम प्याज के साथ फ्राई करेंगे हिला हिला कर। फिर उस आलू के साथ हम 250 ग्राम भिंडी धो के पोंछ के लंबे टुकड़ों में काट के रखे हैं, उसे भी डाल देंगे। फिर भिंडी को भी आलू और प्याज के साथ अच्छे से मिला देंगे और भिंडी को और आलू को हिला हिला कर दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। फिर उसमें पाँच मिनट के लिए ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन पाँच मिनट बाद खोलकर भिंडी का स्टिकीनेस कम हो जाए तो उसमें अब हम हल्दी और नमक डालेंगे। फिर उसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। देखिए भिंडी और आलू कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं, लाल लाल थोड़े दिख रहे हैं। फिर हम उस हल्दी पाउडर और नमक को अच्छे से मिला देंगे। फिर उसमें पहले से हमने बना के रखे हुए मिक्सी के पॉट में जो मसाला पेस्ट करके रखा है उसे हम डाल देंगे। फिर मसाले को अच्छे से भिंडी और आलू के साथ मिलाएंगे। लो फ्लेम में हम पूरा कुकिंग कर रहे हैं। अच्छे से हिला हिला कर मिलाएंगे। मसाला भी थोड़ा थोड़ा फ्राई हो जाएगा और आलू भिंडी भी अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। उसमें फिर हम एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का डाल देंगे और एक चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच धनिया पाउडर भी डाल देंगे।
फिर उस मसाले को अच्छे से मिलाकर उसमें हम मिक्सी का पॉट धोकर उसमें दो तीन चम्मच पानी ऐड कर देंगे, क्योंकि सूखे मसाले हमने डाले हैं, इसीलिए हम पानी दो तीन चम्मच ऐड कर दिए हैं। पानी को अच्छे से मसाला को मिलाकर हम पाँच मिनट के लिए फिर से उसे ढक देंगे। पाँच मिनट बाद ढक्कन निकालकर हमारा भिंडी अच्छे से भिंडी और आलू मसालों के साथ फ्राई हो गए हैं। मसाले भी अच्छे फ्राई हो गए। उसमें हम दो छोटे चम्मच पाव भाजी मसाला डाल देंगे, जिससे हमारा ये करी चटपटा बनेगा। और फिर उसमें हम एक से दो चम्मच चीनी ऐड कर देंगे। वो आप अपने साथ स्वाद के अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। फिर उसमें एक कप हम गर्म पानी डाल देंगे। पानी को अच्छे से भिंडी और मसालों के साथ मिलाकर उसमें हम दो से तीन चम्मच नींबू का रस डाल देंगे। डालकर फिर उससे पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। आप अगर चाहें तो नींबू का रस रस की जगह पे आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं या इमली का रस भी डाल सकते हैं। देखिए आलू भिंडी अच्छे से सीज गए। मेरे करी खट्टी मीठी करी बन के तैयार है। इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। आप चाहे तो धनिया पत्ता भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, मेरे पास नहीं था इसलिए नहीं डाले हैं। एक बार ट्राई करके देखिएगा रेसिपी, अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।